Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने जीवाश्म ईंधन तक पढ़ा था, जीवाश्म ईंधन नहीं, हमने फ्यूल तक पढ़ा था और सोर्सेज ऑफ एनर्जी क्या होती है, और तो आज हम लोग जानेंगे Convectional Sources यानी परंपरागत जो स्रोत होता है वो क्या होता है, conventional energy क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है, जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है और आपके बुक में भी है कि जिसको परंपरागत सोर्स में आता है, सबसे पहले आता है फॉसिल फ्यूल। फॉसिल फ्यूल किसको कहा जाता है वो हम लोग सभी जानते हैं कि जो बहुत साल पहले, लाखों वर्ष, अबाउट लाखों वर्ष पहले पेड़ पौधे और जानवर जो प्राकृतिक घटनाओं के कारण जो दब गए थे पृथ्वी के अंदर, वे सब रासायनिक प्रतिक्रिया के पर, या रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप ईंधन में बदल गए और जो फ्यूल्स में बदल गए हैं, वही कार्बन जो यौगिक हैं वही सबसे ज़्यादा परंपरागत सोर्सेस हैं। उनमें से जैसे आता है कोयला हुआ, पेट्रोलियम हुआ या प्राकृतिक गैसें हुआ, जो कि हम जिनका बहुत तेज़ी से यूज़ करते जा रहे हैं और वो धीरे-धीरे हमारे पृथ्वी से ख़त्म भी होती जा रही है, यानी कि उनका वो फिर से वापस नहीं आएंगी। वो इसलिए नहीं आएंगी कि ये धीरे-धीरे जो प्रकृति की संपदाएं हैं वो धीरे-धीरे नष्ट ही हो रही हैं। तो इनका किस तरह से, इसी को ही Convectional Sources कहा जाता है, यानी परंपरागत स्रोत। Conventional energy क्या होता है? The energy sources that once exhausted, एक बार जो एग्जॉस्ट करने के बाद do not produce themselves within a specific period are called conventional और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी कहा जाता है। जैसे कि कोल हुआ, गैस हुआ और ऑयल हुआ। या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि the energy sources that are present, that are present for a long time, जो कि अभी हमें बहुत मिल तो रहा है, नेचुरली मिल रहा है, जो अर्थ के नीचे है वो हमें मिल रहा है, लेकिन हमें वो बहुत दिनों के बाद अब नहीं मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि ये धीरे-धीरे ये संपदाएं ख़त्म होती जा रही हैं और जो कि to take a long time to produce are known as conventional energy. जो बनने में, इस एनर्जी को बनने में बहुत ज़्यादा जिसने टाइम लिया हो उसी को ही परंपरागत सोर्सेस या फिर परंपरागत एनर्जी। तो इसको हम लोग जैसे जीवाश्म ईंधन का किस तरह से उपयोग होता है, uses of fossil fuel like जैसे कि पेट्रोल में, डीजल में, कोल में, इन सब का हम लोग बहुत तेज़ी से यूज़ करते हैं। ठीक है, इनके यूज़ करने के बाद, आ, बहुत ज़्यादा यूज़ करने के बाद एड्स मेनी अनडिज़ायरेबल, बहुत जो कि हमारे अनऐच्छिक, जो हमारे बहुत सारे ऐसे जो हम नहीं चाहते हैं वैसे सब सब्सटेंसेस, ऐसे पदार्थों का निर्माण करते जाते हैं जिनको हम लोग पॉल्यूटेंट्स या फिर पॉल्यूटेंट्स कहा जाता है, जो हमारे वातावरण में दिन प्रतिदिन बन बढ़ते जा रहा है या बनते जा रहा है। वो इसलिए कि ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं ये सबसे पहले इनका हम लोग किस तरह से यूज करते हैं, ये जैसे कि लाइक फॉर एग्जांपल कोयला ही ले लीजिए, कोयला, कच्चा कोयला को आप खुले एयर में जला रहे हैं तो उससे क्या हो रहा है कि सबसे पहले वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड ऊपर उड़ता है जिसके कारण एयर पॉल्यूशन होता है। वो कार्बन डाइऑक्साइड फिर वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है, जो कि बहुत ज़्यादा जहरीली गैस है और उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसे सब्सटेंसेस बनते हैं, फिर वो सी एक सी यानी जो कार्बन निकलता है सी ओ टू, उसी तरह से एस ओ टू, उसी तरह से एन ओ टू, ये इस तरह से हाइड्रोकार्बन्स बनते हैं। फिर उसके बाद वाष्प, वाष्पशील खनिज भी बनते हैं और उसके बाद धूल कण, धुआँ आदि उत्पन्न होते रहते हैं। इनके कारण फिर वो यदि वो वर्षा के नमी के साथ मिलता है तो वो हमें एसिड रेन के रूप में फिर से हमारे पृथ्वी पर आते हैं और एसिड रेन के बाद फसलों का भी नुकसान होता है और मिट्टी का भी नुकसान होता है। तो इस तरह से फॉसिल फ्यूल जो होता है उनका सबसे ज़्यादा कुप्रभाव ही है हमारे लाइफ में। तो इनका ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग ना यूज़ करें, इनका कम से कम यूज़ करें, आ, जो कि ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा कारण है। और इनकम्प्लीट यदि इनका बर्निंग होता है तो ये fossil fuel produces carbon monoxide gas भी बनाते हैं, ठीक है। तो उसके साथ साथ जो सबसे पहले आता है वो है फॉसिल फ्यूल, दूसरा आता है लकड़ी। लकड़ी का किस तरह से यूज़ होता है, लकड़ी का भी हम आज भी यूज़ कर रहे हैं। बहुत सारे गाँव में अभी भी बहुत ज़्यादा लकड़ी का यूज़, लकड़ी की कटाई, फिर उसके साथ साथ लकड़ी को घरेलू यूज़ में भी इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहला बात है कि आप इसको खुले एयर में यदि आप बर्न करते हैं तो वो हमारे एयर को सबसे ज़्यादा नुकसान करता है और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ते जाता है, ठीक है। तो ये है परंपरागत सोर्सेस में जो कि सबसे बड़ा है फॉसिल, फॉसिल फ्यूल जिनको कहा जाता है। और दूसरा है देखिए हाइडल पावर में, हाइडल पावर भी कहा गया है। अभी हमने देखा, मैंने दो तीन जगह जैसे आपकी बुक में हाइडल पावर के बारे में दिया गया है। हाइडल पावर के साथ साथ इसको हम लोग एक रिन्यूएबल सोर्सेज भी इसको कहा जा रहा है। उसके बाद आता है क्या न्यूक्लियर एनर्जी या फिर एटॉमिक एनर्जी जिनको कहा गया है। ये है हमारा कन्वेंशनल सोर्सेज में आ सकता है न्यूक्लियर एनर्जी। और इस ऊर्जा, इस ऊर्जा का जो, सॉरी, इस ऊर्जा का जो उपयोग होता हुआ है वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से शुरू हुआ है। इनमें जो बहुत ज़्यादा जैसे भारी तत्व हैं जिनके बारे में हम लोग जानते हैं, यूरेनियम, प्लूटोनियम, ये थोरियम, ये सब जो है वो क्या किया जाता है कि इनको अधिक भारू, भारी परमाणु भार वाले जितने भी ये तत्व हैं इनको तोड़ने के बाद इनके स्मॉल न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होने के बाद ये बहुत प्रचुर मात्रा में हमें एनर्जी देते हैं, ठीक है। तो इनसे भी बहुत ज़्यादा एटॉमिक एनर्जी प्राप्त की जा रही है, लेकिन ये भी धीरे धीरे ही समाप्ति होने वाला है क्योंकि इसका भी यदि हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करें तो। तो ये भी हमारे, हम, हमें इसको भी संरक्षण करना है, इसको भी हमें बचाना है। क्या large amount of energy is produced when जब nucleus of an atom split जब बढ़ता है या फिर टूटता है दो छोटे स्मॉल न्यूक्लियाई में और बहुत तरह के डिफरेंट लाइटर एटम्स में कंबाइन या फिर जो दो छोटे छोटे जो एटम्स एटम्स होते हैं वो यदि लाइटर एलिमेंट्स वाले वो कंबाइन होते हैं तो वो लोग एक हैवियर न्यूक्लियस बनाते हैं, जो कि तभी भी हमें प्रचुर मात्रा में एनर्जी की प्राप्ति होती है। तो ये भी एक नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज भी है, ठीक है। ये हमें दो Convectional Sources में हमें जीवाश्म ईंधन और एटॉमिक एनर्जी दो इंपॉर्टेंट है, इसको हमने यहाँ पर देख लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत क्या क्या है। उसमें आता है सोलर एनर्जी आता है, सोलर फोटोवोल्टाइक रूट आता है, पवन विंड एनर्जी आएगा, टाइडल एनर्जी और जियोथर्मल एनर्जी, बायोमास, बायोगैस, इस तरह से एनर्जी हमें पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं जो कि गैर परंपरागत सोर्सेस या फिर जिसको हम लोग कह सकते हैं रिन्यूएबल सोर्सेस, ठीक है, उसमें हम लोग मिलते हैं। तब तक हमारे इस चैनल को देखिए, कुछ दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Okay, keep watching, bye bye, thank you.